दोस्तों, आपको तो जानकारी है, कच्चे तेल के खेल में रूस ने भी हाल में डिस्काउंट दिया है, लेकिन उसके पहले अगस्त महीने में रूस ने जहां प्राइस कैप साठ डॉलर की है, उसके मुकाबले हमसे अस्सी डॉलर पर बैरल का भाव लिया। कच्चे तेल के खेल में जो दुर्दशा हमारी है, वैसी ही फजीयत होती है आपके Mongolia की। वो तो भैया दोनों तरफ से रूस और चीन से घिरा हुआ है, दोनों बारी बारी से उसका आर्थिक और मानसिक शोषण करते रहते हैं। तो चूंकि Mongolia अपने कच्चे तेल की और रिफाइंड पेट्रोलियम प्रोडक्ट की डिमांड को पूरा करने के लिए पूरी तरह से रूस पर निर्भर है, तो इस निर्भरता को खत्म करने के लिए भारत वहां पर रिफाइनरी लगा रहा है। और दोस्तों आप देख लीजिए, भारतीय कंपनी MEIL को तीसरा नया कॉन्ट्रैक्ट मिला है Mongolia में रिफाइनरी का विस्तार करने का। 648 मिलियन डॉलर का ये प्रोजेक्ट है। ये जो Megha engineering and infrastructure limited है, वही Mongolia की पूरी रिफाइनरी सेटअप कर रही है। धीरे धीरे भारत इस रिफाइनरी को पूर्णतः कंप्लीट करके ऑपरेशन में ले आएगा और Mongolia की रूस के ऊपर निर्भरता लगभग समाप्त हो जाएगी। इसलिए हम रूस को दोनों तरफ से समझा रहे हैं कि भाई साहब, भारत को हल्के में मत लीजिएगा, सुधर जाओ, नहीं तो हम अपनी और अपने दोस्तों की रूस के ऊपर निर्भरता को धीरे धीरे ही सही लेकिन पक्के से खत्म करते चले जाएंगे। और दोस्तों, साल में एकमात्र पड़ने वाले महालक्ष्मी व्रत का आज आठवां दिन चल रहा है। देरी मत कीजिएगा, 6 अक्टूबर को यह व्रत समाप्त हो जाएगा। साल में एक बार पड़ता है, इसलिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके Atmanirbhar Investor कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, ताकि महालक्ष्मी जी के आदेश को आप आंकड़ों के माध्यम से पढ़ने की कला सीख पाएं।